हेलो मेरे दोस्तों, रिसेंटली मुझे हमारे एक क्लाइंट ने कुछ पॉलिसी के डिटेल्स फॉरवर्ड किए और कहा, मेरे बैंक मैनेजर ने मुझसे कहा है कि मैं उनके ब्रांच का प्रीमियम कस्टमर हूं और उन्होंने मुझे ये पॉलिसी जो वो सिर्फ अपने प्रीमियम कस्टमर्स को ही देते हैं खरीदने को कहा है। क्या ये पॉलिसी खरीदनी चाहिए? एज इसमें गारंटीड और टैक्स फ्री रिटर्न्स है, प्लस हर साल एटीसी इन्वेस्टमेंट का बेनिफिट भी मिलेगा। उन्हें इस पॉलिसी के अनुसार हर साल एक लाख रुपए भरना था दस सालों तक, फिर इकट्ठा की हुई रकम उन्हें बिना निकाले और दस सालों तक ग्रो होने देनी थी और बीस बरस बाद मेच्योरिटी पर उन्हें मिलते डबल से भी ऊपर यानी twenty one lakh sixty five thousand rupees. अब ये एक चाइल्ड एजुकेशन प्लान था और हमारे क्लाइंट ने सिंपल कैलकुलेशन किया कि गारंटीड रिटर्न्स तो मिलेंगे ही, प्लस रिटर्न्स भी डबल होकर मिलेंगे। वाओ! लेकिन जब मैंने उस पॉलिसी के रिटर्न्स का कैलकुलेशन करके उन्हें दिखाया तब उन्हें शॉक लगा, एज इस पॉलिसी का रिटर्न सिर्फ फाइव परसेंटेज ही बनता है, जो inflation यानी महंगाई को भी बीट नहीं करता। और उन्हें एक और शौक लगा जब मैंने उन्हें कहा कि 20 बरस बाद के 21.65 लैक्स की कीमत 6 परसेंटेज inflation के हिसाब से आज के बस six lakh seventy five thousand rupees जितनी ही होगी। और यही अगर हम inflation को 6 परसेंटेज की जगह 7 परसेंटेज या एट परसेंटेज अज्यूम करते हैं तब ये वैल्यू घटकर five lakh fifty nine thousand rupees और four lakh sixty four thousand rupees हो जाएगी। तब हमारे क्लाइंट ने एक बात नोटिस की कि कैसे इंश्योरेंस कंपनीज साइकोलॉजिकली हमें गारंटीड रिटर्न्स और डबल योर मनी बताकर ललचाते हैं और ऐसी पॉलिसीज बेचते हैं। Now let's look at one more example. हमारे एक और क्लाइंट को रिसेंटली उनके लिए टर्म प्लान खरीदना था और तब उन्होंने मुझे एक्साइटेड होकर मैसेज किया और कहा कि टर्म प्लान बेचने वाली कंपनी उन्हें दो ऑप्शंस दे रही है। ऑप्शन नंबर वन, वन करोड़ का सम अश्योर्ड, सालाना प्रीमियम nine thousand sixty eight rupees हर साल तीस सालों के लिए। Option number two, same one crore sum assured, सालाना प्रीमियम sixteen thousand one ninety eight rupees हर साल तीस सालों के लिए। इट मींस कि उन्हें ऑप्शन नंबर वन में टोटल इन तीस सालों में देने होंगे nine zero six eight into thirty years equals two lakh seventy two thousand rupees और ऑप्शन नंबर टू में टोटल इन तीस सालों में देने होंगे sixteen thousand one ninety eight into thirty years equals four lakh eighty six thousand rupees. लेकिन सेकेंड ऑप्शन में लाइफ के साथ कुछ ना होने पर जो भी प्रीमियम उन्होंने इतने सालों में भरा वो उन्हें लौटा दिया जाएगा। It means कि उन्हें four lakh eighty six thousand minus GST amount equals four lakh sixty five thousand rupees लौटा दिए जाएंगे। और क्लाइंट ने सोचा कि ऑप्शन वन में कुछ ना होने पर कोई पैसा वापस नहीं मिलेगा, लेकिन ऑप्शन टू में प्रीमियम ज्यादा है तो क्या हुआ, कम से कम पॉलिसी के अगेंस्ट दिया हुआ प्रीमियम तो वापस मिल जाएगा। उनका ये मानना था कि कुछ भी रकम वापस ना मिलना मतलब पूरा two lakh seventy two thousand rupees premium का पैसा वेस्ट हो रहा है। एंड I am sure यही मेंटालिटी कई सारे लोगों की भी होती है कि कुछ वापस नहीं मिला तो पैसा वेस्ट। और इसी मेंटालिटी को कंसिडर करके टर्म इंश्योरेंस बेचने वाली कंपनीज कुछ ऐसी पॉलिसीज बेचती है जिनमें वो प्रीमियम कुछ ना होने पर लौटा दे। लेकिन जब मैंने उनसे कहा कि उन्हें ऑप्शन वन ही लेना चाहिए तब वो थोड़ा अपसेट हो गए, लेकिन उन्हें सरप्राइज हुआ जब मैंने उन्हें ये कैलकुलेशंस एक्सप्लेन किए। ऑप्शन नंबर टू में वो ऑप्शन वन के कंपैरिजन में हर साल seven thousand one hundred and twelve rupees का प्रीमियम ज्यादा दे रहे हैं। अब यही एक्स्ट्रा प्रीमियम जो वो इंश्योरेंस कंपनी को पे करते हैं थर्टी इयर्स के लिए, अगर वो फाइव परसेंटेज रिटर्न देने वाले किसी भी सेफ इन्वेस्टमेंट प्रोडक्ट में निवेश करते हैं तब भी थर्टी इयर्स बाद उनके पास होंगे ऑलमोस्ट सिक्स लाख रुपीस। और यही अगर वो एट परसेंटेज रिटर्न देने वाले प्रोडक्ट्स में इन्वेस्ट करते हैं तब उनके पास होंगे ऑलमोस्ट नाइन लाख रुपीस। और ट्वेल्व परसेंटेज रिटर्न यानी अच्छे मल्टी कैप mutual funds में इन्वेस्ट करते हैं तब उनके पास होंगे almost twenty lakh rupees. So friends, I am sure आपने पावर ऑफ कंपाउंडिंग के बारे में तो सुना या पढ़ा ही होगा, लेकिन ये जो एग्जाम्पल्स हमने अभी डिस्कस किए, आपने नोटिस किया होगा कि कैसे अगर आप सही इन्वेस्टमेंट डिसीजंस नहीं लेते हैं, आप एक्चुअली में पैसों की वैल्यू बढ़ाने की जगह कम करते हैं। तो आइए कुछ और इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल्स और कैलकुलेशंस के साथ सीखते हैं कुछ ऐसी इंटरेस्टिंग बातें जो आपको फाइनेंशियली इंटेलिजेंट बनाने में आपकी हेल्प करेगी। और आगे बढ़े उससे पहले मैं हूं Bhaven, सर्टिफाइड फाइनेंशियल प्लानर, और आप देख रहे हैं YouTube channel the art of wealth building, आपका one point destination to seek an unbiased consultation on personal finance. Kashyap की एज है फोर्टी इयर्स और उन्हें उनके पिताजी के देहांत के बाद एक करोड़ रुपयों का वारसा मिला। उसे इन पैसों को कहां इन्वेस्ट करना चाहिए इसका कोई नॉलेज नहीं था। तब कश्यप के बेस्ट फ्रेंड केशव ने उसे सलाह दी कि उसे एक बार अपने सर्टिफाइड फाइनेंशियल प्लानर की सलाह लेनी चाहिए। सर्टिफाइड फाइनेंशियल प्लानर ने कश्यप को समझाया कि उसे इन पैसों को कुछ इस तरह से निवेश करना चाहिए कि ये पैसे inflation को बीट कर सके, वरना inflation के कारण इन पैसों का परचेजिंग पावर कुछ ऐसे कम होगा। आज के एक करोड़ की कीमत सिक्स परसेंटेज inflation के हिसाब से 10 बरस बाद करीब आज के 56 लैक्स के बराबर होगी, 20 बरस बाद 31 लैक्स के बराबर और 25 इयर्स के बाद करीब 24 लैक्स के बराबर। और वही अगर inflation को 7 परसेंटेज कंसिडर करें तो 10 बरस बाद इन्हीं एक करोड़ की कीमत आज के करीब 51 लैक्स, 20 बरस बाद 26 लैक्स और 25 इयर्स के बाद 18.5 लैक्स के बराबर होगी। और अब अगर 8 परसेंटेज inflation कंसिडर करें तो 10 बरस बाद इनकी कीमत आज के 46 लैक्स, 20 बरस बाद 21.45 लैक्स और 25 इयर्स के बाद करीब 15 लैक्स के बराबर होगी। अब मान के चलते हैं कि कश्यप ये पैसे 6 परसेंटेज रिटर्न जनरेटिंग पॉलिसीज में इन्वेस्ट करता है तो आज से 25 इयर्स बाद ये पैसे बढ़कर 4 करोड़ 30 लैक्स हो जाएंगे, लेकिन तब के 4.30 करोड़ की कीमत 6 परसेंटेज inflation के हिसाब से आज के 1 करोड़ के करीब होगी। इसका ये मतलब हुआ कि कश्यप ने ये पैसे सिर्फ सेव किए लेकिन wealth creation नहीं की। और यही कश्यप इन पैसों को अगर 7 परसेंटेज रिटर्न जनरेटिंग प्रोडक्ट में इन्वेस्ट करता है और अगर inflation 6 परसेंटेज है तब 25 इयर्स बाद इन पैसों की कीमत बढ़कर 5 करोड़ 42 लाख हो जाएगी, लेकिन तब इन 5.42 करोड़ की वैल्यू आज के 1.26 करोड़ के बराबर होगी। It means कि कश्यप के इन्वेस्टमेंट्स पर उसे inflation जो 6 परसेंटेज है उसके कंपैरिजन में 1 परसेंटेज ज्यादा यानी 7 परसेंटेज का रिटर्न मिला और उसने 26 लैक्स की wealth क्रिएट की। अब यही अगर Kashyap 8 percentage return generating investment product में निवेश करता है तब उसके पैसे 25 इयर्स बाद बढ़कर 6.84 करोड़ हो जाएंगे, लेकिन इन 6.84 करोड़ की कीमत 6 परसेंटेज inflation के हिसाब से आज के 1.6 करोड़ के बराबर होगी। It means कि कश्यप ने inflation को बीट करके 60 लाख रुपीस की wealth क्रिएट की। और यही अगर Kashyap 10 percentage return generating product में इन्वेस्ट करता है तब उसके पास आज से 25 इयर्स बाद होंगे 10.83 करोड़, जो 6 परसेंटेज inflation के हिसाब से आज के करीब 2 करोड़ 52 लैक्स होंगे। It means कि कश्यप ने inflation को बीट करके करेंसी के परचेजिंग पावर को तो रिटेन किया ही, प्लस 1.52 करोड़ की wealth भी क्रिएट की। So friends, I am sure कि अब आपको इस video से ये तो समझ आ ही गया होगा कि क्यों हमें लॉन्ग टर्म के लिए कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स में इन्वेस्ट करना चाहिए जो inflation यानी महंगाई को इजीली बीट कर सके। और फ्रेंड्स, अगर आपके पास कोई फाइनेंशियल प्लान नहीं है और आपको ये पता ही नहीं है कि कैसे आपको लॉन्ग टर्म में महंगाई को बीट करना है और कौन से फाइनेंशियल गोल्स के लिए कितनी अमाउंट चाहिए होगी आपको, तो WhatsApp कीजिए इस नंबर पे अभी अपना पर्सनल फाइनेंशियल प्लान बनवाने के लिए। इस video से कुछ सीखने मिला हो तो लाइक कीजिए और शेयर जरूर कीजिए अपने यंग फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर्स के साथ, सो that उनका फाइनेंशियल फ्यूचर ब्राइट बन सके। ज्वाइन कीजिए you-tube channel membership, जहां हम शेयर करते हैं एक वेल रिसर्च स्टॉक हर महीने लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए। और अगर आप फाइनेंशियली इंटेलिजेंट बनना चाहते हैं और अपना पर्सनल फाइनेंस से रिलेटेड नॉलेज बढ़ाना चाहते हैं तो अभी सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को और बेल आइकन पे क्लिक कीजिए, तो आपको हमारे हर वेडनेसडे और संडे वाले वीडियोस अपलोड होते ही नोटिफिकेशन मिलेगा आपके स्मार्टफोन पे। एंड फाइनली इस video को पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद।